कोरोना अपडेट में 121 नए मरीज सामने आये हैं दिल्ली से आय रिपोर्ट में 121 मरीज पॉजिटिव पाई गए हैं कुल मरीजों की संख्या हुई 548 CMHO डॉक्टर प्रवीन जरियाने की इसकी पुष्टी आज रात को जो न्यू डेली से 465 लोगों के विजट्स आये हैं उसमें दौर की 210 लगाए गए थे जिन में से 117 पॉजिटिव पाई गए हैं इनको जोड़कर अभी तक इंदौर में पॉजिटिव मरीजों की संख्या 544 हो गई हैं कल तक जो दो रत हुए थे उनको जोडने क के बाद लटकों की संख्या 39 हो गई है और 37 हो गई है और 39 लोगों को अभी तक हम सब्सक्राइब कर चुके हैं इसके पहली रिपोर्ट निगेटिव आ चुकी है और यदि इनकी रिपोर्ट भी निगेटिव आ जाती है तो हम इनको रिश्चार्ज कर लेगे कल अमारी जो स सब्सक्राइब कर लिए जा चुका है और 300 लोग इसमें से ऐसे मिले थे जिने सब्सक्राइब कर लिए पाई थी परन्तु मेडिकल मोबाल यूनेट की डॉक्टर्स की दौरा जब इनको देखा गया तो इनमें कोई भी कोरोना जैसे संक्रमंट नहीं पाए गए दूसरी बा है और इंदौर प्रशांशन पूरी तरह से तैयार है अभी किसी भी तरह के मरीज बढ़ते हैं आज जो मरीज बढ़े हैं 117 यह वो मरीज है जो इन्हें परेंटान हाउस में रखा गया था और जो प्रथम कांटेक्ट के मरीज थे हमारे जो पहले जितने भी मरीज पाजी क वाये थे उनके इसलिए भी यह कहा जा सकता है कि सुसाइटी में इसका भी वायरस का फैलाव भी हुआ नहीं है और पैनिक होने की इसमें कोई आवश्यक्ता नहीं है